Hi guys, welcome to my YouTube channel We Are Technical. सबसे पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए। Thank you. आज मैं आपको बताऊंगा कि HP laserjet जो ये थ्री मशीन्स हैं, 438 है, 436, 433 या जो नई सेम इंजन मशीन्स हैं, इनमें ड्रम या डेवलपर यूनिट कैसे रिप्लेस करते हैं, चलिए देखते हैं।
ये हमारा खाना ये हमारा खाना छोड़ो। कोई नहीं कोई नहीं, निकाल डॉलर जल्दी जल्दी करते कार्रवाई।
सबसे पहले टोनर कार्ट्रिज निकालना है। मशीन इस टाइम पे ऑफ कंडीशन में होना चाहिए, आपकी पावर ऑफ करनी है आपको। यहाँ पे आपके फ्रंट साइड में जो यूनिट लगी हुई है, इमेजिंग यूनिट, ये इसमें आपके दो स्क्रू लगेंगे।
राइट डोर खोल।
राइट डोर खोल के आपको ये एक्टिविटी करनी है। यहाँ पे देखिए दो स्क्रू, एक और है। दो स्क्रू निकालने के बाद आपकी इमेजिंग यूनिट निकल जाती है। ये बहुत ही इजी प्रोसेस है, बट आपको केयरफुली काम करना है। देखिए ये दो स्क्रू है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। राइट डोर खोल के आपको ये एक्टिविटी करनी है। तो ये पूरा का पूरा इमेजिंग यूनिट बाहर आ गया। देखिए इमेजिंग यूनिट को हम खोलते हैं दोनों साइड से। इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखना और स्किप मत करना, क्योंकि मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस ज़रूर बताता रहता हूँ वीडियो में, जो कि आपको कोई नहीं बताएगा। कि दोनों साइड के कवर निकाल दिए हैं, आपको थोड़ा सा इसको शेक करके निकालना है। ये कनेक्शन है, ये आपका इमेजिंग यूनिट का। तो इस कंप्लीट यूनिट को हम बोलते हैं इमेजिंग यूनिट। तो ये दोनों अलग अलग हो गए हैं। तो अभी ये नीचे वाला डेवलपर यूनिट हो गया है और ऊपर वाले को हम इमेजिंग यूनिट का ड्रम यूनिट बोल सकते हैं। ये डेवलपर बीड्स है, developer powder भी बोलते हैं। तो इसको अच्छी तरह शेक करके हमारे को इसमें डेवलपर यूनिट में डालना है। तो ये जो यूनिट है ये नया है, ठीक है। तो अगर पुरानी यूनिट में आपकी दिक्कत आती है तो पहले पूरा का पूरा डेवलपर बीड्स आपको निकालना है, उसके बाद आपको फ्रेश उसके अंदर डालना है। अभी ये नई डेवलपर यूनिट है तो इसके अंदर हम निकालने के लिए तो कुछ है नहीं, क्योंकि ये नई है, तो इसीलिए हमें इसमें डेवलपर बीड्स को डालना है। ये इसके लॉक खुल जाएंगे और ये आपका फ्लैप इसका निकल जाता है।
कलर है ये
तो अभी ये नया है तो इसमें हम डालते हैं।
डाल दे।
ध्यान रहे एक ही जगह नहीं डालना है, इक्वल इक्वल क्वांटिटी में हमें लेफ़्ट राइट करके सारी जगह डालना है ये, ठीक है। अब चाहे तो थोड़ा सा टेढ़ा कर सकते हैं यूनिट को। ये रोलर को मूव कराता हूँ मैं, तो इस पे जो कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम नज़र नहीं आनी चाहिए। ये देखिए इक्वल क्वांटिटी में इसके ऊपर डेवलपर बीट्स नज़र आ रहा है,
हट गया।
ठीक है। तो हमारी क्वालिटी में कोई इशू नहीं आएगा। तो अब इसको हम कर देते हैं बंद वापस।
किसका हट गया? उसका उसका इसमें डालिए, दोनों कट।
उसका ही पता
ये इमेजिंग ड्रम है, इसको हम वापस ऐसे कैसे लगा देते हैं, थोड़ा सा टेढ़ा करके।
ये
यहाँ पे दो सेक्शन बने हुए हैं लेफ़्ट राइट में, तो वहाँ पे आपको इसको फिट करना है और ये प्रॉपर आपका इस तरह से फिट हो जाएगा।
लग तो गया यार।
लग गया।
अगर आप इमेजिंग ड्रम कभी ख़रीदना चाहें, अगर आपकी मशीन में इमेजिंग ड्रम की लाइफ ख़त्म हो चुकी है या किसी और प्रॉब्लम की वजह से अगर आप ये यूनिट ख़रीदना चाहते हैं, तो इमेजिंग ड्रम ख़रीदने का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से बाय कर सकते हैं इसको। अभी दोनों साइड के जो फ्लैप है वो हमारे को लगाने हैं और साथ में ये कनेक्शन भी लगाना है, ठीक है। इसमें जो ये कनेक्टर है, एक तरफ ये मशीन में लग जाता है और एक तरफ ये डेवलपर यूनिट और इमेजिंग ड्रम दो जगह लगेगा। तो अगर आप इसको छोड़ दोगे, नहीं लगाएंगे, तो आपकी मशीन में C31312 वगैरह का एरर आ सकता है या कोई और एरर भी आ सकता है, या इमेजिंग यूनिट not installed या मिसिंग, इस तरह से कोई एरर आपका आ सकता है। तो आप समझ जाइए कि हमने इमेजिंग जो ड्रम का कोई कनेक्शन प्रॉपर नहीं लगाया है।
नीचे नीचे और नीचे।
हाँ क्या सीन है।
हम्म।
ठीक है, ये हमारा काम कंप्लीट हुआ है। तो अभी हम इस यूनिट को लगा देते हैं, कनेक्शन लगाते हैं और जो दो स्क्रू हैं वो लगाने हैं हमारे को। देखिए गाइज, ये बहुत ही इजी प्रोसेस है। ठीक है, ये कनेक्टर ध्यान से लगाना है, ये दो स्क्रू आपको लगाने हैं। ठीक है, अभी राइट डोर को हम कर देते हैं बंद। हाँ, टोनर भी लगाना है इसमें। मशीन को कर देते हैं अभी ऑन। <clears throat> तो अभी जैसे नया डेवलपर यूनिट लगा है उसकी वजह से आपका जो कैलिब्रेशन है अभी वो परफॉर्म होगी, तो हमें वेट करना होगा तब तक। तो वो स्क्रीन पे ऑटो पॉपअप हो जाएगा, 2 से 3 मिनट लेगा वो। तो आपको बीच में मशीन को बंद नहीं करना है, वेट करना है। देखिए ऑटोमेटिक वो आपका पर स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, अभी मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ 2 से 3 मिनट। अब ये मशीन रेडी पे आ गई है। ये कंप्लीट होने के बाद अब मैं रिपोर्ट निकाल के देखता हूँ कि अब इसकी क्वालिटी जो है वो कैसी आई है।
इतनी जल्दी क्यों कर रहा है?
मैं इसका कॉन्फ़िगरेशन पेज निकाल के देखता हूँ, क्वालिटी को चेक करेंगे हम।
चल वीडियो भी बनाना पड़ता है क्या?
ये हमारी टेक्निकल टीम से है, इस तरह करना है तो फ़ायदा मिल जाता है फील्ड में।
हाँ हाँ बिल्कुल, सामने वाला समझ जाता है जल्दी।
ये देखिए क्वालिटी बिल्कुल ज़बरदस्त आई है।
ठीक, बस बस ऊपर नहीं, ऊपर सीरियल नंबर हो।
ठीक है, तो गाइज़ आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इस वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.